हेलो फ्रेंड्स माइनम इस डॉक्टर सूफी रूमी हमें मार्केटिंग कंसल्टेंट एंड कॉर्परेटर आज का बहुत ही शांदार वीडियो है फार्मसेटिकल इंडस्टी में हमारा मेजर कस्टमर डॉक्टर होते हैं ठीक है और डॉक्टर पर हम कहीं न कहीं कुछ न अंगेजमेंट किया तो मेरे रिटर्न अफ इंवेजमेंट आना चीए टाइमली आचीए बड़ टाइमली नहीं आता अज सबसे बड़ा प्रॉब्लम है engagement is not a problem engagement हो रिटर मिटर्न अप इंवेजमेंट आना चीए वो सबसे बड़ा biggest problem है और वह challenges है और वह ultimately हमारे organization की profitability को compromise करता है so ROI नहीं आ रहा time पे उसका क्या current है वो हमें पता रहना चीए because reason ही हमें पता नहीं रहेगा तो हम उसको rectify नहीं कर पा रहे because engagement activity is a part and parcel of marketing वो कभी stop नहीं हो सकती यह continuous process है but जो मेरे problem है और जो challenges अगर timely उसको address नहीं करूंगा तो profitability turns into loss फिर वो हमारे लिए बहुत बड़ी problematic है so क्या current है कि ROI मेरा timely आए जो expectation है organizations का वो timely करे पहरा reason है जहाँ भी मैंने किसी भी customers पे मैंने activity किया है engagement activity किया है पहला reason है अगर नहीं आ रहा कि lack of ownership lack of ownership का मतलब बहुत सारी meanings होता है कि वो responsible नहीं है frequency उसकी सही नहीं है follow up सही नहीं है properly वो जिस तरीके से उसका commitment था बात करने का या जो delivery था वो appropriate नहीं है so casual approach is one of the reason अगर accountability नहीं है ownership नहीं रहेगी उसकी lack of ownership रहेगा so but natural business cannot return of investment cannot get on time यह problemity हमेशा रहेगा so जबी भी कहीं भी engagement activity करते हैं please अपने ownership को बहुत strongly करें frequency follow up पे काम करेंगे आप पहला दूसरा सबसे important है कि जिस भी जहां पर भी जिस counter भी करना चाहते हैं है आप आपका अपना doctor के साथ या customer के साथ connect बहुत अच्छा होना चीए अगर connect अच्छा नहीं रहेगा my dear friend so यह आपके लिए बहुत बड़ी नुकसान है तो ownership is very important lack of ownership दूसरा सबसे important point जाता है potential measurement is one of the reason मैंने किसी customer पे engagement activity किया है बड़ पता है कि मुझे जो रिटन हर में आना चीए 15,000 20,000 25,000 वो आई नहीं रहे मतलब क्या है या तो मेरा selection सही नहीं है या selection सही है मुझे returns नहीं आ रहा है reason नहीं आने का reason बहुत सारा होता है मैंने product select नहीं किया मैंने product select किया बड़ प्रॉपर डिमांड नहीं किया मैंने product select के लिए कि मेरे को हर मेना 15-20,000 25,000 रुपिस का में मेरे liquidations होना चाहिए अगर ऐसा आप calculate करेंगे so I think that potential measurement with respect to time bound you will get the right amount of ROI to that same customer यह बहुत important होता है आएगा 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 ऐसा नहीं होता आएगा कप आएगा कितना तेर में आएगा कौन से ब्रैंड से आएगा कब तक आएगा यह दूसरा चीज बहुत important तो lack of ownership is one of the reason जिसमें ROI नहीं आते तो हमें अपने ownership को बढ़ाना है potential measurement हमको volume को unit पर convert करना है और third सबसे important होता है जो आपका expectation setting the right expectations हर मेना आपको 10,000 काना चाहिए आप over expected मत करें कि मुझे 20,000 आ जाएगा तो अच्छा रहेगा यह 5,000 आएगा जो भी आपने set of expectation रखा है उस set of expectation से proper follow-up करें ठीक है proper RCPA करें physician RCP करें retail से RCP करें क्या challenges आ रही है क्या किस तरीके से अपने brand को आपर positioning करके रखा है segmentation करके रखा है regular उसमें काम करेंगे तो I think आपका आने वाले सामय में आपके relations भी अच्छी develop होंगे engage भी अच्छा कर पाएंगे business को proper consolidate भी कर पाएंगे और timely आप activity future में भी कर पाएंगे otherwise क्या है return of investment नहीं आने के वैसे time पर या तो relations में problem आता है conflict of relation first दूसरा चीश counter खराब होता है third internal हमारी team की trust commitment है वो भी खराब हो जाता है सो प्लीज work out कर आप internal customers पर कि मुझे किस तरीकी से plan out करना है because ROI is very important यह मैं कुछ technique है जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं बाकी इसके लब और भी बहुत सारे चीज़ेस है doctor selection से लेके retail से लेके discount से लेके activity है timely activity है there are multiple reasons but कुछ चीज़ है जो lack of ownership potential measurement right expectation from the customers frequency and follow I think इस छोटी छोटी चीज़े पर आप ध्यान रखेंगे my dear friends so मैं expect करता हूं कि आपका return of investment भी time पर आएगा profitability भी improve होगी और आपकी customer के साथ आपका professional terms भी maintain रहेगा I think अगर यह वीडियो पसंद आया तो like करें comment करें share करें और subscribe करना ना बुलें और अपनी challenges बिल्कुल मेरी वीडियो में share कर दें thank you very much all the very best